नमस्ते एवरीवन, मैं Swati दुबे आप सबका स्वागत करती हूँ मेरे टॉक शो let's inspire में। दिया और बाती ये सीरियल आप सबको बहुत अच्छे से पता होगा और उसमें जो किरदार थे वो बहुत ही अच्छे थे। और कुछ किरदार ऐसे हैं जिन्होंने अपने छाप छोड़ गए हमारे मस्तिष्क में। आ, उसी में से एक है meena bidni। Meena bidni का नाम सुनते ही आपको ऐसा लगता होगा कि कोई चुलबुली मज़ेदार एक ऐसी सदस्य जो आपके घर में भी आराम से किसी ना किसी के अंदर वैसा शख्सियत होगा। जी हाँ, उस किरदार को निभाने वाली एक बहुत ही अद्भुत अदाकारा आज हमारे साथ हैं, kanicamaheshwari जी। तो हम kanicamaheshwari जी का स्वागत करते हैं। Welcome ma'am, आपका स्वागत है हमारे शोज़ में।
धन्यवाद।
मैम, वैसे तो हम लोग आपको बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं और आपका किरदार आज भी हमें बहुत अच्छी फीलिंग के साथ हम याद करते हैं, लेकिन हम आपकी फैमिली के बारे में जानना चाहते हैं, तो आप अपनी फैमिली के बारे में हमें बताइए।
फैमिली में मेरे माता-पिता हैं और आ, मेरा चाचा है, मेरी चाची हैं, उनके दो बच्चे हैं। फिर आ, मेरी शादी हुई थी नौ साल पहले, तो वहाँ मेरे पति हैं, मेरे सास ससुर हैं और एक मेरा छः साल का प्यारा बेटा है। तो ये मेरी फैमिली है, छोटी सी फैमिली है लेकिन कंप्लीट फैमिली है।
वाह। मैम, आपकी फैमिली में आपका आपको सपोर्ट सबसे ज़्यादा किसका है? मतलब कौन ज़्यादा सपोर्ट करता है, किसकी वजह से आज आप यहाँ पे हो?
देखिए, सपोर्ट तो मैं कहूँगी प्रभु का है, भगवान का है, क्योंकि उन्होंने ही सब कुछ चमत्कार किया।
राइट।
और लेकिन माँ जो एक रूप है वो हर पल आपका साथ देती है। तो मेरी भी माँ ने मुझे आ, हर हर जगह, हर हर कदम पे मेरा साथ दिया और सबसे ज़्यादा आज भी वही उस उन्हीं पे मैं निर्भर होती हूँ। वही मेरी सबसे बड़ी क्रिटिक भी हैं। अगर मैं अच्छा करती हूँ तो वो मेरी बहुत तारीफ़ करती हैं और अगर बुरा करती हूँ तो बहुत ज़्यादा डांट पड़ती है कि भाई मज़ा नहीं आया करने का, कुछ और अच्छा करो।
तारीफ करते और अच्छी करो।
तो आ, सबसे ज़्यादा मैं कहूँगी सपोर्ट मेरा मेरी माँ ने किया है।
माँ का रहा है।
जी।
ओके मैम, आपका जो सीरियल में आप आना आए वो पहला ब्रेक कैसे मिला और कब मिला?
आ, <clears throat> मैं ना 2003 में आई थी यहाँ पर और उन दिनों जो टी सीरीज़ थी वो एल्बम्स बनाते थे। ये जो प्राइवेट एल्बम्स होती हैं, गाने जो होते हैं वो बनाते थे। तो एक गाना था कांटों से खींच के ये आंचल, उसका रीमिक्स था।
ओके।
तो वो मुझे मैं टी सीरीज़ के ऑफिस में गई और वहाँ पे कास्टिंग हुई और शायद वो इसी तरह की लड़की ढूंढ रहे थे, कश्मीरी टाइप की लड़की, और उनको मैं अच्छी लगी और उन्होंने, और ये मेरा फर्स्ट ब्रेक था।
ओके।
जैसे दोपहर में मैंने उसका ऑडिशन दिया और शाम को जो आमिर खान हैं उनके ब्रदर के साथ में, फैज़ल खान के साथ में मैंने एक शॉर्ट फिल्म की, उसका नाम था सांझ सवेरा। सहारा जो टीवी था वो लोग पहले शॉर्ट फिल्म्स बनाते थे, तो फैज़ल खान की डॉटर का रोल किया था मैंने और बहुत ही अच्छा काम था।
ओके।
तो एक ही दिन में मुझे दो ब्रेक मिले थे और बस वहीं से ही अपनी गाड़ी शुरू हो गई थी।
शुरू हो गई थी। और स्टार्टिंग में बहुत सारे लोगों को बहुत सारी प्रॉब्लम परेशानियों से गुजरना पड़ता है, तो आपकी लाइफ में कभी ऐसा हुआ कि आपको बहुत परेशानियाँ मिली, उसके बाद आपको ब्रेक मिला, ऐसा स्टार्टिंग में हुआ क्या?
देखिए, परेशानियाँ तो जीवन के साथ में लगी रहती हैं। ये नहीं कहूँगी कि पहले ज़्यादा परेशानी थी कि आज कम है।
<laughs>
परेशानियाँ हैं, परिस्थितियाँ हैं तो तभी जीवन चलता है। और अगर नहीं है, आपके पास में परेशानियाँ नहीं हैं, तो मतलब आप बहुत आराम से काम कर रहे हैं, आप कोई नया काम नहीं कर रहे हैं, आपका जीवन बस ऐसे ही चल रहा है। अगर परेशानियाँ हैं, परिस्थितियाँ हैं, मतलब प्रभु को को धन्यवाद कि आपने हमें उस काबिल बनाया कि हम उससे जूझ सकें।
चल रहा है।
और आपके प्रश्न की बात ये रही कि हाँ, बहुत बार बहुत सारी परेशानियाँ आई, पैसे नहीं होते थे, आ, बिल कैसे भरना है उसकी परेशानी होती थी। बल्कि मैं अच्छे घर से आती हूँ, लेकिन तब भी एक अंदर एक होता है ना कि नहीं, अपने माता पिता से पैसे नहीं मांगने हैं, अपने बलबूते खड़ा होना है, तो वो चीज़ें थीं।
नहीं।
इमोशनल चैलेंजेस थे अपने माँ बाप की, मैं इकलौती लड़की हूँ तो माँ बाप की याद बहुत आती थी, घर का खाना याद आता था, वो बहुत चीज़ें थीं जो कि तकलीफ़ दे थी। लेकिन मुझे ऐसा लगता है उन तकलीफ़ों से निकल कर ही आज शायद सोना बन पाई हूँ। जी
मैम, आपने जब दिया और बाती किया था तो उस समय आप प्रेग्नेंट थे?
जी। नहीं, दिया बाती जब शुरू किया था तब तक तो मेरी शादी भी नहीं हुई थी। एक्चुअली इतना लंबा चला है शो कि उसमें मेरी हाँ।
हाँ, उसके बीच में मतलब कुछ टाइम बाद आप प्रेग्नेंट थे, बट प्रेगनेंसी में अ, उसको सीरियल करना, फिर घर मैनेज करना, फिर हेल्थ, हार्मोन्स चेंज होते हैं तो हेल्थ का भी रहता है, तो वो आप कैसे मैनेज किए?
जी। बहुत बहुत कठिनाइयाँ थीं। अ, सबसे बड़ी कठिनाई तो ये थी कि जो मेरा सेट था वो ना फर्स्ट फ्लोर पे था, तो करीबन ऐसे ना करीबन 25 सीढ़ियाँ थीं, तो रोज़ वो 25 सीढ़ियाँ चढ़नी होती थीं और उतरनी होती थीं। बहुत बार ऐसे Meenakshi के किरदार में मुझे अली अ, अ, मतलब पूरी बॉडी लैंग्वेज यूज़ करनी पड़ती थी, अपना पूरा ऐसे ऐसे ऐसा सब करना होता था, तो उसके लिए मुझे फिज़िकली फ़िट होना बहुत ज़रूरी था।
राइट।
और प्रेगनेंसी के दौरान मुझे बहुत वॉमिटिंग्स होती थी, मतलब ऐसा होता था कि मैं मास्टर कर कर आती थी, वॉमिटिंग करती थी, फिर क्लोज़ करती थी, क्लोज़ के बाद वॉमिटिंग करती थी। पर मुझे लगता है कि जो शशि सुमित प्रोडक्शन है, जिनका जो मेरे प्रोड्यूसर्स थे, जो मेरे डायरेक्टर थे, मेरे को आर्टिस्ट थे, चाहे वो भाबो, बाबा सा, जो विक्रम का रोल प्ले कर रहा था, जो वरुण का रोल प्ले कर रहा, वो मोहित का रोल प्ले कर रहा था, वो सब बहुत प्यार करते थे। वो मुझे सच में अपनी बहू और बीवी और अपनी भाभी मानते थे और कि बिल्कुल बहुत प्यार से मेरा ध्यान रखा जाता था। और मुझे पता भी नहीं चला कि ये नौ महीने कब निकल गए, सच बताऊँ तो।
अभी जो सीरियल चल रहा है क्यों utthedilchhodaye, उसमें आपका जो किरदार है उसके बारे में कुछ बताइए।
हम्म। जी। आ, एक तो पहली बात तो ये बहुत यही सेम प्रोड्यूसर्स हैं, शशि सुमित प्रोडक्शन, और बहुत ही चैलेंजिंग रोल था।
हाँ।
आ, मतलब चैलेंज ये था कि आ, एक तो Meenakshi के किरदार को ब्रेक करना था, क्योंकि आ, इसी वजह से मैंने तीन साल तक टीवी नहीं किया, बिल्कुल ही टीवी नहीं किया, क्योंकि वो इतनी ज़्यादा इमेज इतनी स्ट्रॉन्ग थी कि आज भी मैं निकलती हूँ तो Meena सुनती हूँ तो मैं पलट के देखती हूँ जैसे कि मेरा ही नाम हो।
ब्रेक करना, हाँ।
एक ये बहुत ही आ, आ, ये किरदारों के साथ होता है अगर आप कोई ऐसा कर लो तो।
हाँ, राइट।
आ, पहली चीज़ तो वो ब्रेक करनी थी। पंजाबी एक एक्सेंट जो एक लाहौर का एक वो जो सेटअप है और 1947 का है, तो वो लैंग्वेज पर कमांड करना बहुत ज़रूरी था।
नाइन, हाँ।
ऊपर से एक मैं एक विधवा का रोल कर रही हूँ, एक विडो का जो 1947 में विडो है।
हाँ।
आ, किस तरह का वेशभूषा होनी चाहिए, किस तरह की अंदर लालच होना चाहिए, किस तरह की तकलीफ़ होनी चाहिए, उस सबको मैंने एक इमेज बना के उस किरदार को ड्रॉ किया। और बहुत ही इंटरेस्टिंग रोल है। मोगर का नाम है, मोगर नाम है, और हर बात पे वो रब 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 करती है और मतलब वो बोले मोगर बेचारी की करे, ठंडा पानी पीती फिरे।
रब
मतलब वो जो पंजाब और उर्दू का जो मिक्स था वो कहीं ना कहीं मुझे लगा कि वो थिन लाइन आनी चाहिए।
मिक्स है, हाँ।
वेशभूषा में ऐसा नहीं होना चाहिए, लिपस्टिक बिल्कुल नहीं, लाइनर कुछ नहीं, सिर्फ एक मस्कारा के साथ में आपको पूरा शूट करना है। तो अभी चल रहा है सीरियल, अच्छा चल रहा है, लोगों को बहुत पसंद आ रहा है। In fact not Indian audience में ये नहीं कहूँगी कि बहुत ज़्यादा uh, मतलब बहुत बढ़िया टीआरपी और नंबर वन है, लेकिन इंटरनेशनल ऑडियंस बहुत पसंद कर रहे हैं। वो दिखाना चाहते हैं अपने बच्चों को कि इस तरह से पहले के ज़माने के लोग ऐसे थे और इस तरह की चीज़ें होती थी, तो इंटरनेशनल ऑडियंस बहुत पसंद कर रहे हैं।
बहुत पसंद कर रहे हैं। जैसा कि कोविड का टाइम है और बहुत सारे लोग कोविड से अफेक्टेड हैं और बहुत सारे लोग डरे हुए भी हैं, तो एज अ एक्ट्रेस आपको क्या फेस करना पड़ा, क्या चेंजेस आए कोविड के बाद और कोविड के पहले में?
हम्म। अ, बहुत सारे चेंजेस थे क्योंकि अ, एक तो ये एक ऐसा वायरस है कि ये मैन मेड है, नेचुरल कलामिटी नहीं है, ये मैन मेड है और किस तरह का जहर है वो भी नहीं पता है।
हम्म।
अ, पहले बात तो मैंने काम ही नहीं लिया था क्योंकि मेरे पास में छोटा बच्चा था और मैं कोई भी ऐसी चीज़ नहीं जानना चाहती थी कि अ, कोई भी मुझे परेशानी हो या दुविधा में हो कि मैंने क्यों काम किया।
रिस्क।
फिर जब ये रोल आया तो मैंने, मेरे घर के पास में ही था और ये था कि सबका कोविड टेस्ट हो रहा था, लेकिन यही है कि दूरियाँ बना के रखनी पड़ती हैं, मास्क पहनना पड़ता है। जिस तरह से हम पहले एक साथ मिलकर बैठकर खाना खाते थे, एक दूसरे की प्लेट से ले लेते थे, वो सब हम नहीं करते हैं।
नहीं।
मैं अकेले बैठ के ही खाना खाती हूँ। और जो जो भी चीज़ें हैं जो हम ध्यान रख सकते हैं, हाथ धोना, एक दूसरे से डिस्टेंस पे रखना, वही सब चल रहा है। देखिए और इफ़ेक्ट तो आई थिंक पूरा विश्व हुआ है।
पूरा हाँ ये तो
हम नहीं, हर होटल इंडस्ट्री, अपना कहें एयर इंडस्ट्री, हर तरीके की इंडस्ट्री ख़राब हुई है। बट हाँ, लोगों का ये हुआ है कि एंटरटेनमेंट में बहुत ज़्यादा लोगों, क्योंकि लोग घर पे बैठ के क्या करेंगे, एंटरटेन होंगे, एंटरटेनमेंट के लिए फिल्म्स देखेंगे, तो उस चीज़ के लिए हमारे लिए वो आ, काम बहुत आया।
क्या करेंगे हाँ।
लेकिन वही है कि एक एक्टर को, एक अभिनेता अभिनेत्री को भी डर लगता है, क्योंकि हम ही हम भी उसी मांस से और उसी सांसों से बने हैं जिनसे आप लोग बने हैं। तो वो थोड़ा मेरे लिए डिफ़िकल्ट था, पर ठीक है, चल गया, अभी भी चल ही रहा है।
<laughs> अभी भी चल ही रहा है।
जी
ओके मतलब हमें भी कोविड से अब सावधानी बरतते हुए अपने काम पे फोकस करना चाहिए।
बिल्कुल, देखिए हम भी अभी भी बिल्कुल डिस्टेंस पे बैठे हैं, एक दूसरे के अंदर <laughs> नहीं वो हो रहे हैं, क्या है ना।
राइट हाँ मैम।
जी
मैम हमारे टॉक शो का एक लाइन है one thoughts can change your life.
जी। हम्म।
तो आपकी लाइफ का वो थॉट्स आप हमारे साथ शेयर करोगे?
टू बी ऑनेस्ट बहुत सारे थॉट्स हैं, क्योंकि मुझे ऐसा लगता है हर पाँच साल बाद में आपकी सोच बदलती है, विचार बदलते हैं, आपके इर्द गिर्द के लोग बदलते हैं।
सोच चेंज
तो every time has a different नुस्खा। बट अगर मैं आज इस प्रेजेंट की आपको बात कहूँ तो मेरे लिए तीन चीज़ें बहुत इंपॉर्टेंट रखती हैं, is ask, believe and receive. आप अपने पूरे मन से मांगे, फिर उस पर यकीन करें और फिर आप देखें चमत्कार पक्का है। तो अगर आपको मेरा ये थॉट अच्छा लगता है तो आज ही से शुरू हो जाएं, आस्क, बिलीव एंड रिसीव।
मैम आप एवरी मंडे अपने पेज Facebook पेज और instagram पे आप शेयर करते हो एक स्टोरी या थॉट्स जो लोगों को मोटिवेट कर सके।
हाँ। हाँ, कहानी सुनाती हूँ मैं, करेक्ट।
हाँ तो वो आपको कैसे मतलब कैसे लगा कि कब लगा और कैसे लगा कि आपको शेयर करना चाहिए? क्योंकि यूजुअली ऐसे एक्ट्रेस लोग ज़्यादा करते नहीं हैं।
वो ब्यूटी प्रोडक्ट्स और हेयर प्रोडक्ट्स पे ज़्यादा वो तवज्जो देते हैं।
ज़्यादा फोकस करते हैं राइट।
नहीं, वो सबके अपना अपना नीश है।
हाँ।
एक्चुअली मैं आ, मेरे पिता ने बचपन से ही मुझे सिर्फ कहानियाँ सुना के ही पाला है। आ, कोई भी आ, परेशानी आती थी या कोई भी ऐसी चीज़ होती थी तो कहीं ना कहीं मुझे आ, एक कहानी के रूप में वो चीज़ बताई जाती थी। तो कहानियों का तो भंडार था मेरे पास में। आ, एक दिन अपने अंदर सेल्फ इंट्रोस्पेक्शन हो रहा था कि मैं क्या दे सकती हूँ, what I can give to the world और to the society who love me, जो मुझे सुनते हैं वो मुझसे प्रभावित हो सकते हैं। तो मैंने सोचा ये कहानियों का माध्यम जो मैंने बचपन से सीखा है, क्यों ना उसी का सुरताल बनाया जाए और उन्हीं को ऐसे पिरोया जाए कि लोग उसको हर सोमवार समझे, सुने और पूरा अपना हफ्ता उसी चीज़ में निकाले कि कैसे आप निकाल सकते हो अपना पूरा जीवन सुंदर सुंदर कहानियाँ सुनकर। क्योंकि वो कहते हैं ना, मुझसा ही जग भर का जीवन, सब में सुख दुख रोदन गायन, कुछ बतला कुछ बात छिपा, क्यों एक पहेली व्यर्थ बुझाऊं, मैं क्या अपनी बात बताऊं। तो यही बात है, हम सबका एक ही दुख और सुख है। तो आ, हम सब उसी तरह से मैं उन्हीं कहानियों को पिरोकर आप लोगों तक बताती हूँ और, बत, और सुनाना भी चाहती हूँ।
हाँ, जो वाकई में बहुत ही मोटिवेटिव रहता है। मैम, आप हमारे दर्शकों को कोई मैसेज देना चाहते हैं तो प्लीज़ शेयर कीजिए।
मैसेज देखिए, मुझे लगता है कि हम दो औरतों की बातें सिर्फ औरतें ही सुन रही होंगी, मर्दों को कोई इंटरेस्ट नहीं होगा। पर नॉनदलेस जो भी अगर सुन भी रहे हैं, औरत हो या मर्द, मुझे ऐसा लगता है कि जब हम विमेन एम्पावरमेंट की बात करते हैं, जब हम ये कहते हैं हम लड़कों से आगे हैं, हम ये हैं, हम वो हैं, आ, ये हमें छोटा बनाती है। क्योंकि हम सबसे बड़ी चीज़ ये है कि हमें भगवान ने हमें एक ऐसी शक्ति दी है कि हम एक नया जन्म दे सकते हैं, एक ह्यूमन लाइफ दे सकते हैं। मतलब हम खुद भगवान जैसे ही हैं, हम खुद ह्यूमन लाइफ जब जनरेट कर सकते तो कंपैरिजन की तो बात ही नहीं है। तो अपने आप को तुलना बंद कर दें। वो भी जो मर्द हैं वो भी एक भगवान की ही मूर्त हैं, भगवान के के ही, जिसे कहते हैं ना, भगवान की ही बनाई हुई चीज़ है। तो और हम उनसे श्रेष्ठ हैं, हमको उनसे कंपैरिजन करने का कोई मतलब ही नहीं, अर्थ नहीं है। तो ये करना बंद कर दें, क्योंकि ये मुझे बिल्कुल पसंद नहीं है और मैं बिल्कुल करती भी नहीं हूँ। तो जितने भी दर्शक हैं जो मुझे देख रहे हैं, सुन रहे हैं, please stop comparing yourself with men as you are beautiful and you are complete.
Right, thank you so much ma'am हमारे टॉक शो में आने के लिए और हमें अपना कीमती वक्त देने के लिए।
बिल्कुल
Thank you so much ma'am.
बिल्कुल बिल्कुल, धन्यवाद, जय हिंद।
आज हमारे साथ थी एक बेहतरीन अदाकारा kanicamaheshwari। kanicamaheshwari का Facebook पेज, instagram पेज और यूट्यूब पेज आप ज़रूर शेयर करें, kanicamaheshwari के नाम से है। और आप एवरी मंडे वो एक मोटिवेशनल स्टोरी शेयर करती है जिसे आप ज़रूर देखें। And thank you so much हमें अपना प्यार देने के लिए, अपना सहयोग देने के लिए। एंड प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब करना मत भूलिए। Thank you.